Hello everyone, welcome to logic Pathshala channel. आज मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ इंपॉर्टेंट days and Themes की वीडियो। तो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम December 2022 के जो भी इंपॉर्टेंट डेज़ हैं उन सभी को कवर करेंगे, साथ ही में उनकी क्या थीम्स रही हैं वो भी हम साथ ही साथ में देखेंगे और इन सभी को हम याद करेंगे with the help of memory tricks, जिससे कि आपको सभी डेज़ बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे। उसके बाद लास्ट में हम रिवीजन करेंगे ताकि हम जो ट्रिक्स यूज़ कर रहे हैं उनको हम रिलेट करें, एग्जाम में हम कैसे क्वेश्चंस में लगाएंगे वो भी हम साथ ही साथ में देखते चलेंगे। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, इससे आपको सभी डेज़ याद हो जाएंगे, हमारी हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है। और इसका जो पीडीएफ है वो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिल जाएगा। अब फ्रेंड्स, आपका देखिए दिसंबर मंथ ख़त्म हो गया है, तो जो मंथली वीडियोस हैं वो भी आपको एक एक करके मिलना शुरू हो जाएंगी, तो बिल्कुल आप चिंता ना करें। और जो आपकी करंट अफेयर्स मैराथन सीरीज चल रही है फ्रेंड्स, उसको ज़रूर देखें, because उसमें हम 2022 के जो भी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs उनको कवर कर रही हैं, तो वो सीरीज़ आपकी चलेगी अराउंड, उसमें हम थाउजेंड प्लस क्वेश्चंस करने वाले हैं। तो तीन वीडियो ऑलरेडी उस पर आ चुकी है, तो आप लोगों ने नहीं देखी हो तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, अदरवाइज आप लोग प्लेलिस्ट में जरूर चेक करें। तो चलिए अब शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट days and थीम की वीडियो। सबसे पहले देखिए, किसी भी महीने की अगर आपको डेज़ याद करने हैं, उसका एक आपको एक हिंट लेना है कि उस महीने को हम कैसे रिलेट करेंगे, क्योंकि भाई अब फर्स्ट तारीख तो नवंबर में भी आएगी, अगस्त में भी आएगी, लेकिन हम महीने के साथ कैसे रिलेट करें। तो देखिए, दिसंबर महीने में बहुत ही फेमस, एक बहुत ही फेमस फेस्टिवल आता है जिसको सभी लोग जानते हैं, क्रिसमस। तो हम क्रिसमस के साथ में रिलेट करेंगे। क्रिसमस को हम जब देखते हैं तो ठंड के मौसम में आता है और स्नो, तो ये सारे हमारे जो हैं वो हिंट होंगे। क्रिसमस, ठंड, स्नो, तो ये सभी हिंट से हम पूरे महीने को याद करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, अब चलिए शुरू करते हैं। सबसे first important day world AIDS day, जो कि फर्स्ट ऑफ दिसंबर को आता है और इसकी थीम रही है इक्वलाइज। तो एड्स के बारे में देखिए अवेयर किया जाता है लोगों को कि कैसे आप इसको ट्रीट कर सकते हैं, किस तरीके से उपचार ले सकते हैं। सो एड्स डे के बारे में बात करते हैं। वैसे तो याद होगा लेकिन फिर भी हम लोग ट्रिक से रिलेट करेंगे। तो आप रिलेट करो कि क्रिसमस का टाइम है और आप सोच रहे हैं कि कहीं ठंडी प्लेस पे जाने का, भाई या ठंड का टाइम है, आपका मन है कि किसी ऐसी प्लेस पे जाएं जहाँ स्नो गिर रही हो, बर्फ़ गिर रही हो, लेकिन सबसे पहले आपके दिमाग में क्या आएगा? सहायता की, एड। एड हम लोग ले लेंगे। क्या आप ऐसे भी इसको रिलेट कर सकते हो कि आपने टीवी पे एड्स देख लिए, कि आप जाने से पहले ही आपने एड्स देख लिए कि इस बार बहुत स्नो गिरेगी, जाना जो है सही नहीं है, थोड़ा गंभीर हो सकता है, सीरियस हो सकती है प्रॉब्लम क्योंकि स्नो ज़्यादा गिर सकती है। तो एड को भी रिलेट कर सकते हो और एड्स को भी रिलेट कर सकते हो, दोनों से ही आपको वर्ल्ड एड्स डे हो जाएगा। और पहली बार पहले से हमारा डेट हो जाएगी फर्स्ट ऑफ दिसंबर।
इसके बाद सेकेंड दिसंबर को आता है नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे, यानी राष्ट्रीय प्रदूषण नियंत्रण दिवस। देखिए ये दिन ऑब्जर्व किया जाता है in the memory of people जिन्होंने भोपाल गैस डिज़ास्टर में अपनी लाइफ को खो दिया था। ये जो डिज़ास्टर है 1984 में हुआ था। इस दौरान हुआ था कि जो मिथाइल आइसोसाइनेट गैस ये लीक हो गई थी, जिसकी वजह से थाउजेंड ऑफ लोगों, थाउजेंड्स पीपल से भी ज़्यादा लोगों की डेथ हो गई थी। सो इसमें क्वेश्चन में कई बार ये भी पूछते हैं कि कौन सी गैस लीक हुई थी, तो गैस का नाम ध्यान रखिएगा methyl isocyanate. Second of December को वर्ल्ड कंप्यूटर लिटरेसी डे भी होता है और इसकी थीम रही literacy for human centred recovery, narrowing the digital divide. Second December को international day for the abolition of slavery, यानी गुलामी के लिए गुलामी के उन्मूलन के लिए जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये भी आपका आता है सेकेंड ऑफ दिसंबर को। तो तीन हमें दिन याद करने हैं, एक है national pollution control day, computer literacy day और ये, तो तीनों को हम एक साथ याद करते हैं। चलिए अब देखिए क्रिसमस का टाइम है, आपको मन कर रहा है कि कहीं घूमने जाएं, है ना, तो आप कंप्यूटर पे सर्च कर रहे हो कि कहाँ जाना सही रहेगा। कंप्यूटर पे आप सर्च कर रहे हो कि हम लोग जब कहीं घूमने जाते हैं तो देखिए उससे पहले हम लोग देखते हैं कि कहाँ जाना अच्छा रहेगा, कौन सी प्लेस बेटर है, कितना बजट है, कितना खर्चा होगा। तो ये सब चीज़ें हम कंप्यूटर पे या अपने लैपटॉप कुछ भी आप लोग ले सकते हो, हम कंप्यूटर लेके चल रहे हैं हिंट के लिए। तो आपने दो जगह सेलेक्ट कर ली, लेकिन उसके बाद जब आपने उन दोनों जगह को देखा तो आपने देखा एक जगह तो बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है और एक जगह बहुत ज़्यादा स्लेवरी यानी बहुत ज़्यादा गुलामी हो रही है, लोगों लोग एक दूसरे को मतलब काम करवा रहे हैं, तो ऐसा आपको माहौल अच्छा नहीं लगा। तो देखिए दो जगह सेलेक्ट करी, मतलब हम लोग बात करें सेकेंड ऑफ दिसंबर की, और पोल्यूशन से हमारा हो जाएगा नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे और स्लेवरी से हो जाएगा international day for the abolition of slavery. और सर्च कहाँ कर रहे थे हम? कंप्यूटर पे। So world computer literacy day. मैं आशा करती हूँ कि आपको ये सब समझ में आया होगा। चलिए अगला देखते हैं, third of December international day of person with disability, यानी विकलांग व्यक्तियों का जो अंतर्राष्ट्रीय दिवस है ये तीन दिसंबर को आता है। इसकी थीम है transformative solution for inclusive development, the role of innovation in fuelling and accessible and equitable world. तो ये इसकी रही है थीम। अब इसे याद कैसे करना है, तो देखिए इसको हम जस्ट फॉर हिंट ऐसा यू ऐसा रिमेंबर करने के लिए, याद करने के लिए कर सकते हैं कि जो डिसेबिलिटी पर्सन है, मान लीजिए कोई भी ऐसा पर्सन है जो विकलांग है, तो देखिए आप तो हर कोई कहीं भी जा सकता है क्योंकि उनका जज्बा बहुत ज़्यादा होता है और वो तो जो मतलब हम जैसे भी लोग अगर हम कहें तो उनसे भी ज़्यादा जज्बा होता है उनके अंदर, तो हमें उन्हें सपोर्ट करना चाहिए। तो देखिए अब मान लीजिए क्रिसमस से उनको जाना है कहीं, तो वो अपनी प्रिपरेशन तीन दिन पहले से करके रख रहे हैं क्योंकि उनको काफ़ी एक्स्ट्रा सामान भी रखना होता है, तो तीन दिन पहले वो अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो तीन दिन से मतलब थर्ड ऑफ, और कहीं वो क्रिसमस की छुट्टियों पर जाना चाह रहे हैं या कहीं स्नो वाली जगह पर जाना चाह रहे हैं, तो स्नो और क्रिसमस को हमने दिसंबर से रिलेट किया। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है हमारा fourth of December, Indian navy day. तो इंडियन नेवी की स्थापना 26 जनवरी 1950 को हुई थी और इंडियन नेवी का हेडक्वार्टर जो है वो न्यू दिल्ली में है।
अब देखो याद कैसे करेंगे, कुछ दिन वैसे आपको डायरेक्टली भी देखिए याद होंगे, जस्ट फॉर ट्रिक फिर भी मैं बता देती हूँ, बट ऐसे डेज़ को हमें डायरेक्टली भी याद करना चाहिए। अब देखो नेवी वाले लोग क्या होंगे, शिप पर रहेंगे। अगर मैं जस्ट फॉर ऐसे ही कुछ बना <laughs> देती हूँ, इसको ऐसे शिप मान लीजिए, चलिए कोई बात नहीं, नाव सी लग रही है बट शिप मानिए। तो अब मान लीजिए उनकी अब वही क्रिसमस है तो वो तो अपने मान लीजिए शिप पर है, ज़रूरी नहीं होता कि नेवीज़ की छुट्टी हो, ऐसा नहीं होता है, उनको वर्क करना होता है जैसे हमारे सोल्जर्स वर्क करते हैं। सो, अब वो शिप पर हैं तो वो अपनी सेलिब्रेशन कहाँ पे करेंगे, शिप पर ही करेंगे। और शिप के चारों तरफ अगर हम देखें तो पानी ही पानी होता है चारों तरफ, चारों दिशाओं में। तो चारों से हो गया फोर्थ शिप, मतलब हम नेवी की बात कर रहे हैं और वो क्या मना रहे हैं, क्रिसमस यानी दिसंबर महीना। Next friend, fifth of December international volunteer day, अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस। इसकी थीम है सोलिडेरिटी थ्रू वॉलंटियरिंग। और फिफ्थ ऑफ दिसंबर को वर्ल्ड सॉइल डे भी होता है, इसकी थीम है सॉइल्स वेयर फूड बिगिंस। तो देखिए इसे हम याद ऐसे करेंगे, अगर हम क्रिसमस को रिलेट करें तो हम बर्फ़ को साथ रिलेट करते हैं और चारों तरफ अगर हम देखें तो बर्फ़ ही बर्फ़ पड़ी है, हमें कहीं सॉइल नहीं दिख रही, मिट्टी नहीं दिख रही, क्योंकि ऊपर बर्फ़ आ जाती है तो सब ढक जाता है, वाइट वाइट एक बहुत सुंदर सा आप इमेजिन करो सीन। वहाँ पे कुछ वॉलंटियर्स आए हुए हैं जो कि क्या बना रहे हैं, स्नोमैन बना रहे हैं। भाई स्नो गिरती है और स्नोमैन ना बनाए ऐसा हो ही नहीं सकता, तो सब स्नोमैन बना रही हैं। तो उसके लिए उन्होंने अपना पाँच पाँच का ग्रुप बना लिया कि चलो स्नोमैन बनाते हैं और देखते हैं किसका सबसे बढ़िया स्नोमैन है। तो मिट्टी नहीं दिख रही, मीन्स मिट्टी से हमारा सॉइल डे हो गया, पाँच के ग्रुप से हमारा फिफ्थ हो गया और हम स्नोमैन बना रहे हैं यानी हम दिसंबर की बात कर रहे हैं तो फिफ्थ ऑफ दिसंबर। नेक्स्ट है सेवन दिसंबर जो कि आता है आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे, सशस्त्र सेना झंडा दिवस। ये दिन हर साल ऑब्जर्व किया जाता है, सात दिसंबर 1949 से हर साल ऑब्जर्व किया जा रहा है। सेवन दिसंबर को इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे भी होता है, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस, और इसकी थीम है advancing innovation for global aviation development. अब देखिए हम इसे रिलेट कैसे करेंगे, तो अगर हम क्रिसमस की बात करें तो ऐसा नहीं कि यूके में क्रिसमस मना रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया में नहीं मना रहे या इंडिया में नहीं मना रहे। अब तो हर जगह देखिए हर एक फेस्टिवल को बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो क्रिसमस भी है कि हर एक जगह पे हर एक देश में सेलिब्रेट हो रहा है, तो फ्लैग से हम रिलेट कर सकते हैं। सभी देश एक साथ मिलकर जो है इसे सेलिब्रेट कर रहे हैं। तो देशों की बात हो रही है तो उनके फ्लैग्स की भी हम बात कर सकते हैं, जिससे हम armed forces flag day relate कर सकते हैं। और बहुत लोग होते हैं जो क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए ही एक कंट्री से दूसरी कंट्री जाते हैं कि भाई हम वहाँ अपने फ्रेंड्स के साथ क्रिसमस सेलिब्रेट करेंगे। तो सिविल अगर हम एविएशन नागरिक उड्डयन की बात करें तो ये प्लेन से रिलेट होता है। ये मिनिस्ट्री भी है, अगर हम देखें ज्योतिरादित्य सिंधिया के पास है, तो ये मिनिस्ट्री को हम तो प्लेन से रिलेट कर सकते हैं और सात से हमारा बन जाएगा सेवन, सात सात, इस तरीके से हम इन डेज़ को एसोसिएट करेंगे। अगला है ninth of December international anti corruption day. इसकी थीम है U N C A C at twenty uniting the world against corruption. तो ये रही है इस बार के इसकी थीम। अब देखिए हम इसको कैसे याद करेंगे। अब देखिए क्रिसमस का टाइम है तो हम ये प्रण ऐसा ले सकते हैं कि हम करप्ट नहीं बनेंगे, भ्रष्टाचार का विरोध करेंगे, है ना, कि भ्रष्टाचार नहीं होना चाहिए, नो भ्रष्टाचार। सो नो से हमारा हो गया नौ दिसंबर। इसके बाद टेंथ ऑफ दिसंबर को आता है human rights day, very important, मानव अधिकार दिवस, और इसकी थीम है dignity, freedom and justice for all. तो हम इसको ऐसे रिलेट करेंगे। देखिए पहले हमने क्या बोला कि हमने भ्रष्टाचार को नो किया है ना, कि नो भ्रष्टाचार। उसके बाद यानी नौ के बाद अगर हम बात करें दस तारीख को, नौ के बाद अगला दिन दस होगा, तो हम अब कहते हैं कि चलो अब ह्यूमन राइट्स के बारे में बात करते हैं कि हमने भ्रष्टाचार का विरोध कर लिया, अब क्या क्या ह्यूमंस के और राइट्स हैं इनके बारे में बात करते हैं। तो इसलिए हम दोनों को एक साथ भी एसोसिएट कर सकते हैं। नेक्स्ट है eleventh of December international mountain day, अंतर्राष्ट्रीय पर्वतीय दिवस की थीम है वुमेन मूव माउंटेन्स, और वेरी इंपॉर्टेंट यूनिसेफ डे भी आता है ग्यारह दिसंबर को। All girls deserve better, the world deserve better. अच्छा, यहाँ पे आप लोगों के लिए क्वेश्चन है कि यूनिसेफ की अगर हम बात करें, बस इस ऑर्गेनाइजेशन के बारे में ज़रूर सुना होगा, इसकी फुल फॉर्म क्या है, वेरी इंपॉर्टेंट। और साथ ही में फ्रेंड्स इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है ये आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं। तो आज का यही आपका एक होमवर्क क्वेश्चन हो जाता है। चलिए अब हम लोग करते हैं इसे याद। तो देखिए फर्स्ट तो माउंटेन, बहुत ईजीली हम माउंटेन्स को जब भी हमारे माइंड में आता है तो स्नो वाले माउंटेन ही हमारे माइंड में आते हैं, वैसे घास वाले भी होते हैं, मिट्टी वाले, लेकिन हमारे माइंड में माउंटेन जब भी हम आते हैं स्नो वाले आ जाते हैं। तो माउंटेन तो हमारा दिसंबर से ईजिली रिलेट हो गया। जब हम माउंटेन पर देखिए अगर हमें चढ़ना है तो हम कैसे चढ़ेंगे, ऐसा तो नहीं कि स्टार्ट करो ऊपर पहुँच गए सीधे, नहीं, आप एक एक कदम बढ़ाओगे और ऊपर बढ़ते चले जाओगे, तो उससे आप माउंटेन पे चढ़ोगे। और माउंटेन पे आपको सेफ चढ़ना पड़ता है, यूनिसेफ, यूनिसेफ अगर बोलो तो सेफ वर्ड आपको मिल जाएगा, रिलेट हो जाएगा। तो सेफली भी चढ़ना है, कभी कदम अगर हल्का सा गलत रखा गया तो आपके साथ कुछ भी हो सकता है, तो बहुत सेफली हमें चढ़ना पड़ता है। और एक एक करके एक एक से हो गया हमारा इलेवन। नेक्स्ट देखिए twelfth of December universal health coverage day, इसकी थीम है build the world we want a healthy future for all, ये इसकी थीम रही है। तो इसे याद करेंगे। देखिए हेल्थ को हम लोग रिलेट करेंगे, जब ठंड का मौसम बहुत ज़्यादा हो जाता है तो हमारी हेल्थ भी कभी-कभी ऐसा होता है कि डगमगा जाती है, है ना। तो जब हेल्थ बहुत ज़्यादा डगमगा जाती है तो ऐसा लगता है कि बारह बज गए हो, कुछ गड़बड़ हो गया है। और ऐसे ही कहते हैं ना, अरे बारह बज गएगा तेरे, तो बारह बजना मतलब कुछ गड़बड़ हो गई क्या। सो बहुत ज़्यादा जब अति की ठंड हो जाती है तब भी हेल्थ बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है, यानी हमारे बारह बज जाते हैं, यानी बारह दिसंबर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है fourteen of December national energy conservation day, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस। इस दिन देखिए जो भी अचीवमेंट हमारी कंट्री ने हासिल करी है एनर्जी एफिशिएंसी में, उसके कंजर्वेशन में, उसी को ही शोकेस करना इस दिन का मेन उद्देश्य है। तो देखिए अगर हम क्रिसमस की बात करें तो क्रिसमस सेलिब्रेशन में मज़ा ज़्यादा कब आएगा, दिन या रात? रात में आएगा, बिकॉज लाइट्स वगैरह होती है रात में, बहुत अच्छे से हमसे मन और भी अच्छा लगता है। तो हमें पूरा दिन अपनी एनर्जी को कंजर्व करना पड़ेगा ताकि हम रात में उसमें जोश के साथ एक सेलिब्रेट कर सकें। तो हम दिन में क्या करें, चौदह घंटे तक हम आराम किया हमने दिन में, ताकि हम रात में बहुत अच्छे से सेलिब्रेट करें। सो चौदह घंटे मीन्स फोर्टीन दिसंबर एनर्जी कंजर्वेशन से हो जाएगा national energy conservation day. Next and very important day Vijay Diwas, जिसे विक्ट्री डे के नाम से भी जानते हैं, ये सोलह दिसंबर को मनाते हैं। इंडो पाकिस्तान का जो वॉर शुरू हुआ था नाइनटीन सेवेंटी वन में जो वॉर हुआ था वो थर्ड दिसंबर को शुरू हुआ था, तेरह दिन तक चला था और सोलह दिसंबर को ये ऑफिशियली ख़त्म हुआ था इंडिया की जीत के साथ। तो इसी दिन को विजय दिवस के तौर पे मनाया जाता है। तो डायरेक्टली वैसे इसे याद करना बहुत ज़रूरी, देखिए ऐसे इंपॉर्टेंट डेज आपको डायरेक्टली याद होना चाहिए, तो इसे आप ऐसे याद रखिएगा डायरेक्टली ही। उसके बाद एटीन दिसंबर को आता है minority rights day in India, Bharat में जो अल्पसंख्यक अधिकार दिवस है। और देखिए इंटरनेशनल जो माइग्रेंट्स डे है ना, ये भी मैं लिखना भूल गई हूँ बट मैं बता देती हूँ, इंटरनेशनल माइग्रेंट्स डे, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस भी अठारह दिसंबर को होता है। माइनॉरिटी राइट्स डे की जो थीम रही वो है all in for minority rights. अब देखिए अगर हम अट्ठारह साल बोलें तो हम जब अट्ठारह साल के हो जाते हैं मीन्स अब एक नई जनरेशन में पहुंच गए हैं। सो ऐसा करो कि कुछ माइनॉरिटी ग्रुप्स या हमारे कुछ माइनॉरिटी राइट्स जो पहले हमें नहीं मिल पाते वो अठारह साल होने पे मिल जाते हैं, या फिर हम इसे ऐसे रिलेट कर सकते हैं कि क्रिसमस का टाइम है और कुछ माइनॉरिटी ग्रुप्स जो हैं वो अब अठारह साल के होने पे अपने आ, अप, मतलब आप खुद अकेले जो है वो उसको सेलिब्रेट करें और बिल्कुल एकदम निश्चिंत होकर चीज़ों को मना रहे हैं। अगला इंपॉर्टेंट डे है नाइनटीन दिसंबर गोवा लिबरेशन डे, गोवा का मुक्ति दिवस। गोवा को पोर्तुगीज़ के रूल से यानी पुर्तगाली से नाइनटीन सिक्सटी वन में इस दिन आज़ादी मिल गई थी और उसी दिन को कमेमोरेट करता है गोवा का लिबरेशन डे। इसको आप लोग डायरेक्टली याद रखिए। अगला है twenty December international human solidarity day. ये दिन अनेकता में एकता का जो आइडियल है उसी के साथ इसको सेलिब्रेट करते हैं। तो क्रिसमस भी अगर हम बात करें तो देखिए अब हर एक धर्म की बात करें, हर एक लोग क्रिसमस को भी सेलिब्रेट करें तो एक तरीके से ये अनेकता में एकता को ही प्रदर्शित कर रहा है। देखिए ह्यूमंस को एक साथ ला रहा है, बस इतना ही चाहिए कि सभी ह्यूमंस एक साथ आके हर एक फेस्टिवल सेलिब्रेट करें। तो बस से हो जाएगा ट्वेंटी यानी बीस। इसके बाद बाईस दिसंबर नेशनल मैथमेटिक्स डे। इस दिन श्री राम श्रीनिवास रामानुजन जी की बर्थ एनिवर्सरी होती है। इस दिन उनका जन्म हुआ था एटीन एटी सेवन में और वन थर्टी फिफ्थ बर्थ एनिवर्सरी इस बार इनकी ऑब्जर्व की गई।
तो देखिए क्रिसमस सेलिब्रेशन मान लीजिए आपने कर लिया, लेकिन उसके बाद खर्चा भी बहुत बड़ा होता है, क्योंकि भाई जब मनाते हैं तब नहीं पता चलता, लेकिन जब हिसाब करते हैं तब हमें पता चला कि इस बार तो हमने दुगना ही खर्चा कर लिया। सो दुगने से दो गुना, सो टू टू करके इसको रिलेट करेगा, यानी बाईस दिसंबर। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट डे है ट्वेंटी थर्ड दिसंबर को किसान दिवस आता है और जो हमारे फिफ्थ प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के चौधरी चरण सिंह जी, उन्हीं की बर्थ एनिवर्सरी को चिन्हित करता है किसान दिवस। तो इसे ऐसे रिलेट कर सकते हैं, देखिए अगर हम किसान की बात करें, फार्मर्स की बात करें, बहुत काम नेचर के होते हैं, बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं हम सभी के लिए। सो सभी के दिल में एक बहुत रिस्पेक्ट होती है उनके लिए। सो स्नो गिर रही है, ठंड का टाइम होता है, कई बार ऐसा होता है कि ठंड के टाइम में देखिए फार्मर्स तो तब भी बहुत ज़्यादा मेहनत करते हैं, अपने खेतों में जाते हैं, काम करते हैं, चाहे कितनी भी ठंड क्यों ना हो, लेकिन कभी वो तैस में नहीं आते हैं ना, वो अपना काम बहुत अच्छे से करते हैं। तैस मतलब गुस्से में, क्योंकि उनका नेचर बहुत अच्छा होता है, वो बहुत ही आ, काम स्वभाव के होते हैं, ऐसा आप बोल सकते हैं। तो तैस में नहीं आते और अपना काम बहुत ईमानदारी से करते हैं, ठंड के मौसम में भी। तैस से बन जाएगा हमारा तेईस। नेक्स्ट है नेशनल कंज्यूमर राइट्स डे, यानी राष्ट्रीय उपभोक्ता अधिकार दिवस, जो कि मनाया जाता है चौबीस दिसंबर को। तो कंज्यूमर के क्या क्या राइट्स हैं, क्या क्या उनके पावर्स हैं, उसी के बारे में इस दिन अवेयर किया जाता है। तो इसे याद ऐसे कर सकते हैं कि कंज्यूमर को सबसे पहले ये सही बात है, अपने राइट्स के बारे में पता होना चाहिए। अब जैसे आप लोग मान लो शॉपिंग करने जाते हो, हम क्रिसमस को चलिए रिलेट करेंगे क्योंकि हम दिसंबर की बात कर रहे हैं, वैसे ये हर चीज़ के लिए लागू हो सकता है, लेकिन हम क्रिसमस की बात करें। आप स्नोमैन लेने गए हो मान लीजिए, और सामने दुकानदार कहता है कि यार इसको तो पता ही नहीं होगा, स्नोमैन के लिए आप सामान लेने गए हो, जो भी है कि क्रिसमस का सामान लेने गए हो, तो दुकान वाला सोचेगा इसको तो कुछ पता ही नहीं होगा, बेवकूफ़ बना सकते हैं, इसको क्या पता अपने राइट्स के बारे में, तो वो दो का सामान आपको चार रुपये में दे देगा, मतलब दुगना करके महंगा करके बेच देगा आपको। तो चौबीस दिसंबर। उसके बाद पच्चीस दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे आता है, सुशासन दिवस मनाया जाता है और हमारे former prime minister Atal Bihari Vajpayee ji की इस दिन बर्थ एनिवर्सरी होती है, इनको भारत रत्न से भी सम्मानित किया गया था। तो पच्चीस दिसंबर क्रिसमस का ही दिन है और सब कुछ गुड गुड होता है, बहुत अच्छा रहता है, तो गुड से ही ध्यान रखो, गुड गवर्नेंस डे। तो ये थे फ्रेंड्स सभी आज के हमारे इंपॉर्टेंट डेज। तो मैंने आपको कहा था कि हम लोग रिवीजन ज़रूर करेंगे, तो चलिए फिर अब रिवाइज करते हैं। पहला क्वेश्चन है when the Indian navy day has observed. तो नेवी को हमने शिप के साथ रिलेट किया था कि भाई शिप है मान लीजिए इस तरीके से कोई भी, और शिप पे लोग क्रिसमस बना रहे हैं और शिप के चारों तरफ क्या होता है, पानी ही पानी होता है, तो चारों से हो गया फोर्थ ऑफ दिसंबर। नेक्स्ट है when the good governance day, तो गुड गुड क्रिसमस के दिन सब कुछ गुड गुड होगा, अच्छा अच्छा होगा, तो ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर को गुड गवर्नेंस डे आता है। उसके बाद देखिए नेशनल फार्मर्स डे या फिर किसान दिवस कब मनाते हैं, तो किसान बहुत ही काम नेचर के हैं, वो ठंड में भी अपना काम करते हैं, तैस में नहीं आते कि मैं क्यों करूँ भाई अपना काम, है ना, लेकिन वो फिर भी अपना काम करते हैं। तैस से हमारा हो जाएगा तेईस दिसंबर।
इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे या फिर कह लीजिए आप Indian armed force flag day. झंडे को हमने रिलेट किया था कि सभी कंट्रीज़ में साथ मिलके सब मनाते हैं क्रिसमस। क्या बोला था? साथ मिलके, तो सात से हमारा हो गया सात दिसंबर। नेक्स्ट है friends, when the international migrants day या नेशनल माइनॉरिटी राइट्स डे, कि माइनॉरिटी पीपल भी अब अपना क्रिसमस आराम से मना रहे हैं क्योंकि वो हो गए हैं अट्ठारह साल के। When world Goa liberation day Goa liberation day has observe, तो ये आपको याद होगा डायरेक्टली कि गोवा को पोर्तुगीज़ से 19 दिसंबर को आज़ादी मिल गई थी पुर्तगाली रूल से, तो गोवा लिबरेशन डे मनाते हैं 19 दिसंबर को। इंटरनेशनल माउंटेन डे या फिर यूनिसेफ डे। अच्छा, माउंटेन पे हम कैसे चढ़ते हैं? एक एक कदम करके चढ़ते हैं और सेफली चढ़ते हैं। यूनिसेफ सेफ, और माउंटेन से हमारा हो गया स्नो माउंटेन पे हम चढ़ रहे हैं एक एक करके, तो मतलब eleventh of December. When the world computer literacy day and the international day for the abolition of slavery. Computer पे देखिए, अब हम क्रिसमस है तो कंप्यूटर पे सर्च कर रहे हैं कि हम कहाँ जाए, तो हमने दो जगह सेलेक्ट की थी, तो दो से हो गया सेकेंड ऑफ दिसंबर। इसी के साथ नेशनल पोल्यूशन कंट्रोल डे भी आपको याद होगा, ये भी आपका सेकेंड ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की वीडियो। मैं आशा करती हूँ कि जो भी हमने डेज़ की थीम्स पढ़ी उनको आपने बहुत अच्छे से विजुलाइज़ किया होगा। अगर आप सब चीज़ें विजुलाइज़ कर रही हैं तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा देखिए याद करना। अब मैं आपको मिलूंगी अनदर इंपॉर्टेंट क्लास में, और इसी के साथ फ्रेंड्स आपका न्यू ईयर जो नया साल आने वाला है वो बहुत खुशियों से भरा रहे, आप बहुत तरक्की करें, यही हम हम सबकी आपके लिए दुआ है। और जिस तरह से आपने हमें इस साल बहुत सपोर्ट किया है, अपना लव एंड सपोर्ट दिया है, ऐसा ही लव एंड सपोर्ट आगे भी देते रहें। और logic Pathshala चैनल आपको कभी निराश नहीं करेगा। इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए हम लाते रहेंगे। Thank you so much for watching this video.